Hi friends, welcome to our channel Posh Glow. आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल में। आशा करती हूँ आप लोग सब अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, आज जो मैं रेसिपी लेके आई हूँ आपके लिए, वो कोई डीआईवाई नहीं है, वो है biotin Laddu, जिसे खाने से इंटरनली आपके हेल्थ के लिए तो फ़ायदा करेगा ही, और साथ ही साथ आपका जो स्किन है, बाल और नाखून है, वो भी ग्रो होने में हेल्प करेगा। तो चलिए बिना देरी किए हुए बनाते हैं आज की रेसिपी, जो कि है biotin Laddu. उसे बनाने के लिए आपको पहले एक मीडियम बाउल फ्लैक्ससीड आपको लेनी है। फ्लैक्ससीड में vitamin B, omega three fatty acid, fibre, antioxidant और प्रोटीन जैसे पोषक तत्व पाए जाते हैं, जो ब्लड प्रेशर और वजन को कम करते हैं। आपके बालों की सेहत संवारने के लिए भी अलसी के बीजों का इस्तेमाल किया जाता है। अब आपको लेनी है एक छोटी कटोरी पम्पकिन सीड्स और एक छोटी कटोरी सनफ्लावर सीड्स। कद्दू के बीज में विटामिन ए, ई और काफ़ी सारे मिनरल्स जैसे कि पोटेशियम, कॉपर, मैग्नीशियम, आयरन पाई जाती है, जो बालों को मजबूती और खूबसूरती प्रदान करने में मदद करते हैं। इसके अलावा इसमें मौजूद खनिज मेलानिन के उत्पादन को बढ़ाने में मदद करती है। इसके तेल में बैक्टीरिया के खिलाफ लड़ने की क्षमता होती है, जो त्वचा को हेल्दी रखने में भी मदद करती है। अभी लास्ट में आपको लेनी है कुछ किशमिश और खजूर। किशमिश त्वचा पर किसी भी संक्रमण के खतरे को कम करता है और स्किन को हेल्दी रखता है। विटामिन ई और विटामिन सी के गुणों से भरपूर किशमिश स्किन के डेड सेल्स को हटाता है, जिससे कि फेस ग्लो करने लगता है। खजूर खाने से चेहरे से झुर्रियाँ कम होती है। इसमें मौजूद विटामिन डी, विटामिन सी और कोलेजन त्वचा के कसाव को बरकरार रखती है। इसमें एंटीऑक्सीडेंट होते हैं जो सूरज की हानिकारक किरणों से त्वचा की सुरक्षा करते हैं। अभी आपको एक पैन लेना है और इन सभी चीज़ों को आपको भून लेना है अच्छे से। लो फ्लेम में आपको ये भून लेना है। तो मैंने यहाँ पे सारी चीज़ों को डाल के इनको 25 मिनट तक अच्छे से भून लूँगी। अभी ये अच्छे से भून चुके हैं। अभी सब चीज़ों को एक ग्राइंडर में डाल के मैं इनको 50% पीस लूँगी। आपको थोड़ा बहुत इसको दरदरा रखना है, बट पीसने से पहले मैं इसमें डाल दूँगी गुड़। गुड़ डालने से मुझे लड्डू बनाने में आसानी होगी और जिनको मीठा खाना ज़्यादा पसंद है उनको ये खाने में भी बहुत ही अच्छे लगेंगे। लेकिन आपको चीनी का यहाँ पे इस्तेमाल नहीं करना है। अभी इसको पीस लेते हैं। देखिए मेरी लड्डू की मिक्सचर रेडी है। अभी इसको आप एक बर्तन में डाल लें, फिर इसमें आप मिलाएं नारियल का बुरादा।
फिर डालिए एक चम्मच के करीब घी। घी देखकर टेंशन मत लीजिए, इससे आपका कोई नुकसान नहीं होगा, बल्कि घी खाने से हड्डियाँ मजबूत होती है और ये बहुत ही अच्छा होता है हमारे स्टोमक के लिए। आप बाहर की चीज़ों को अवॉइड करें, लेकिन आप इसके अलावा आप घी ज़रूर लें। घी से हमारे सेहत अच्छे होते हैं, लेकिन उसको एक क्वांटिटी में लिया करें, ज़्यादा मत लिया करें। तो अभी इन सब चीज़ों को आपको अच्छे से मिला देना है हाथों से। ऐसे करने से जो गुड़ का इस्तेमाल किया है हमने यहाँ पे, वो मेल्ट होगा और हमारे लड्डू बहुत ही अच्छे बनेंगे। कुछ देर तक मसलने के बाद देखिए ये अभी लड्डू बनाने के लिए पूरा रेडी है। अभी मैं लड्डू बनाना दिखाती हूँ आपको कैसे आपको बनाना है। देखिए कितने सुंदर लड्डू बन रहे हैं। ठीक इसी तरीके से आपको भी बनाना है। इसे आप दो तीन महीने के लिए स्टोर कर सकते हैं। जब ख़त्म हो जाए आप इसे दोबारा बनाएं फ्रेश। और मैंने यहाँ पे बहुत कम नट्स का इस्तेमाल किया है। अगर आपके पास इससे भी ज़्यादा नट्स या ड्राई फ्रूट्स अवेलेबल हो आप ज़रूर उस पर इस्तेमाल कीजिए, जैसे कि काजू हो गया या आलमंड्स हो गया, जो भी जितना भी ड्राई फ्रूट्स आपके पास अवेलेबल हो आपके किचन में, आप जितना ज़्यादा ड्राई फ्रूट्स का इस्तेमाल करेंगे ये उतना ही हेल्दी बनेगा। रोज़ सुबह खाली पेट एक लड्डू ज़रूर खाएं, इससे आपके शुगर क्रेविंग्स भी कंट्रोल होंगे। जिनको बहुत ज़्यादा शुगर क्रेविंग्स होता है, आप शुगर तो नहीं खा सकते, शुगर हमारे सेहत के लिए अच्छा नहीं होता है, तो आपका जो शुगर का क्रेविंग्स है इससे आपका बहुत ही ज़्यादा ये कंट्रोल में आएगा और बाल भी आपके बहुत ही लंबे और घने बनेंगे। अगर ऐसे ही वीडियोस आपको आगे भी चाहिए तो हमारे चैनल को एक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और साथ ही साथ एक लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा। आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं एक नई दूसरे रेसिपी के साथ या दूसरे डीआईवाई रेसिपी के साथ। धन्यवाद।